आज जो मैं यहाँ पर आपको बोलने वाला हूँ, हो सकता उसमें से कुछ बात है, सुनने में आपको कड़ी भी लगते हैं, लेकिन एक एक बात सच है, जब भी आप दुखी होते हो, तो उसकी जर्फ एक वजे है, जैसा आप चाहते हो, वैसा नहीं हो रहा है, यानि कि ये ज जिन्दगी आपके इसाब से नहीं चल रही है, तो आप जो मैं मोलने वाला, उसको ध्यान से सुने, क्या जिन्दगी ने ठेका लिया है आपको साथ क्वाईशे पुरी करने का, क्या जिन्दगी ने आपके साथ कोई एग्रिमेंट साइंग किया था, कि वो सिर्फ और तो अगर उसको पूरा करना है, तो उसकी जिम्मेदारी भी आपकी ही, अरे जिन्दगी को कोई फर्त नहीं पड़ता है, क्या आप चाहे जीओ या मरो, लेकिन अगर आप जीना चाहते हो, तो अपनी जिन्दगी को दोश देना बंद, और खुद को इस लायक बनाओ, जो भ भाई अगर उना आभी रहा, तो रोलो, मन को हल्का करना, लेकिन उसके बाद अपने अंदर से अपनी पूरी एनरजी से बोलेगा, बस आप बहुत हो, अब मुझे आगे बनाओ, अभी तो मैंने ठीक से जिद्गी की शिरुवात भी नहीं करी है, अभी तो आगे बताने ही क मन्जिल पर नहीं, क्योंकि अगर मन्जिल के थ्यालों में ही कोई रहे, तो रास्ते से बढ़ जाओ, लेकिन अगर ध्यान रास्ते पर रहा है, तो आज नहीं को करे, मन्जिल को जरूर पाओ, रास्ते में एक नहीं हजारों मुश्किले आएंगे, लेकिन चाहे कुछ भी हो कभी घुज्रा वाकर तो कभी आने वाला पल्गि के लिखने की पूरिक पड़ी कोशिश करें कभी रिलाए नहीं है भस चभरे रह रहते आइंखे cave नो के लिख NC